Everyone, welcome to our channel. दोस्तों, घर और kitchen का काम मुश्किल लगता है ना, तो आज के बाद बिल्कुल नहीं लगेगा। आज कुछ ऐसी tips एंड ट्रिक लाई हूँ जिससे आपका काम बहुत ज़्यादा आसान होने वाला और सालों पुरानी जो है ना समस्या वो भी खत्म होने वाली है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल जरूर कीजिएगा और कहाँ से देख रहे हैं आप हमारे चैनल को ये भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं आज की पहली टिप। से अभी मटर का सीजन चल रहा है, मटर की हम लोग खूब सारे यूज ले रहे हैं सब्जियाँ बनाने में, कचौरियाँ बनाने में। अब दोस्तों बारी आती है इस तरीके से मटर लाते हैं ना तो इसे छील देते हैं ना तो इसके जो है ना स्वाद चला जाता है। अगर दोस्तों अगर आप इस तरीके से प्लास्टिक में स्टोर करके रखते हो ना फ्रिज में, तो ये देखिए कुछ इस तरीके से सड़ने लगती है, गलने लगती है। तो इसे कैसे स्टोर करके रखिए कि हमारे जो है ना मटर बिल्कुल तरोताज़ा रहे और फ्रिज में जगह भी कम लगे, क्योंकि फ्रिज भी भर जाती है बहुत सारी चीज़ों को रखते रखते। तो इसके लिए बहुत ही आसान सा तरीका यहाँ दोस्तों ये यहाँ पे आप बड़े छोटे जो भी बॉटल है ना आपके पास वो ले सकते हो और इस तरीके से हमें बीच से इसे कट कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें बीच से इसे कट कर लेना है और कुछ नहीं करना है। अब चलिए इसमें बहुत ही आराम से स्टोर करके रख सकते हो और इसमें जो है ना दबाव नहीं पड़ती है ना, और अच्छे से नमी भी पास होती रहती है, हवा भी। इसकी वजह से जो भी चीज़ें रखोगे ना, मटर हो गए, गाजर हो गए, धनिया पत्ता हो गए, हरी मिर्च हो गई, जो भी चीज़ें रखोगे बहुत ही अच्छे से सेफ रहती है, तारो ताज़ा रहती है। इस तरीके से देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए हमने बहुत सारे मटर को इसमें पूरे के पूरे डाल दिया है। अब इस तरीके चलिए अब देखिए फ्रिज बहुत ज़्यादा भरे होते हैं साग सब्जियों से, तो आप इसे कहीं भी इस तरीके से साइड में भी रख सकते हो, इधर रख दीजिए, जिधर भी रखेंगे ना बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं मटर। तो होप करती हूँ दोस्तों तरीका पसंद आया हो, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। खीरे जब हम लोग मार्केट से लाते हैं ना तभी जो है कुछ इस तरीके से हो जाते हैं लाने के बाद, तो इसे जो हम लोग छील के खाना पसंद करते हैं, क्योंकि ऐसे तो हम लोग खा नहीं सकते। अब छीलने से क्या होता है कि ये देखिए इस तरीके से हम लोग पिलर से छील लेते हैं। अगर आपके पास पिलर नहीं है, गुम हो गया है या फिर मिल नहीं रही है ना, तब आप इस स्थिति में क्या करते हैं, चाकू का यूज करते हैं, जिससे कि हमारा चाकू से टाइम तो ज़्यादा लगता ही है और ये कभी कम कभी ज़्यादा जो है इस तरीके से छील जाती है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। उस स्थिति में आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छा सा जुगाड़ मैं लेकर आ चुकी हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको लेना है इस तरीके से दवाई के ढक्कन। जी हाँ दोस्तों, घर में जो सिरप वगैरह के ढक्कन होते हैं ना, उसी का यूज करना है। तो इसे अच्छे से धो लीजिए, बिल्कुल क्लीन कर लेना है आपको, बिल्कुल गंदा नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए इसकी हेल्प से कैसे आप मटन खीरे छील सकते हो बड़ी आराम से। इस तरह के आपको क्या करना है, इस तरह से दबाना है। और देखिए बिल्कुल पिलर का ही काम करता है, बहुत ही अच्छे से छील जाती है वही फटाफट से। तो है ना ये कमाल के आइडिया, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ऐसी स्थिति होती है कि आपको पिलर नहीं मिल रहा है, तब आप इस स्थिति में आप ये काम जुगाड़ ले सकते हो। बहुत ही अच्छे से छील जाती है, जितना चाहे आप उतना आराम से अपनी मर्जी से छील सकते हो। और इस प्रोसेस से आप कद्दू भी छील सकते हो और गाजर वगैरह जो भी चीज़ें ना, बड़े ही आराम से छील सकते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से छील जाती है। तो चलिए अब मैं आपको गाजर छील करके दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छे से छील जाती है, आपको पिलर की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ये ज़्यादा छिलका भी नहीं उतारती है, बहुत ही अच्छे से ये काम करती है। ये देखिए तो है ना दोस्तों ये कमाल का आइडिया, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। होप करती हूँ तरीका पसंद आया हो, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आज मैं सिलेंडर से रिलेटेड आज एक ऐसी जानकारी शेयर कर रही हूँ जो कि हर नागरिक को पता होना चाहिए। इसकी वजह से बहुत बड़े-बड़े हादसे हो जाते हैं कभी-कभी, थोड़ी सी जानकारी नहीं होने की वजह से। तब दोस्तों यहाँ पे देखिए ये जो आप कोड देख रहे हो ना, ये कुछ लिखा हुआ होता है, हम लोग इस पर ध्यान ही नहीं देते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें लिखे होते हैं गैस के यूज करने से पहले क्या-क्या करना चाहिए, लेकिन आज मैं इस कोड के बारे में बताना चाहती हूँ कि इसके बारे में क्या दर्शाता है। जैसे कि देखिए यहाँ पे सी लेटर लिखा हुआ है, यहाँ पे ये ट्वेंटी एट लिखा होता है। तो सी जो है ना दोस्तों ये मंथ को दर्शाता है और ये ट्वेंटी एट है मतलब कि टू थाउजेंड ट्वेंटी एट। जी ये जो है ना इसकी भी एक्सपायरी डेट होती है, सिलेंडर कितने दिनों तक आप इसको यूज में ला सकते हैं। तो ट्वेंटी एट मतलब कि टू टू थाउजेंड ट्वेंटी एट तक आप इसको कि जो है ना कस्टमर इसको यूज कर सकते हैं। और सी का मतलब क्या होता है, जैसे कि साल के बारह महीने होते हैं ना, ए बी सी डी में ये बटा हुआ है, ठीक है। तो ए का मतलब होता है जनवरी फरवरी मार्च, और बी का मतलब हो गया अप्रैल मई जून, इसी तरीके से सी का मतलब हो गया जून जुलाई अगस्त सितंबर। इसी तरीके से बारह से जो बारह मंथ होते हैं ना वो सारे बटे हुए हैं, तीन तीन महीने के बांटे हुए हैं तीन तीन महीने में, A B C D E तक जाती है। तो इस तरीके से देखिए अभी सी मतलब हो गया कि ये आ, कौन सा महीना तक चलेगा। तो जैसे ए बी सी सी में आ गया ना, तो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, यानी कि सितंबर 2028 तक इसको हम लोग यूज में ले सकते हैं। ये जानकारी हमें ज़रूर पता होनी चाहिए दोस्तों, हम अगर कस्टमर हैं तो। तो होप करती हूँ ये, ये जानकारी आप लोग को पता हो गया होगा आज के बाद, तो इस बात का ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। अब दूसरी दोस्तों गैस सिलेंडर से रिलेटेड एक और tips मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। अक्सर क्या होता है, हम लोग जब गैस सिलेंडर यूज करते हैं ना तो ये कम से कम महीना दिन या बीस दिन तो चलता ही है, है ना। इसकी वजह से होता क्या है कि हम लोग डायरेक्ट अपने ला के kitchen में रख देते हैं, और kitchen में रखने की वजह से इसके नीचे जो है ना फ्लोर के नीचे जो है दाग लग जाते हैं, यानी कि जंग के निशान पड़ जाते हैं। ऐसा होता है ना आपके साथ। और धीरे धीरे करके आप ध्यान ही नहीं देते हैं, जंग के निशान जो है बढ़ते जाते हैं। तो धीरे धीरे क्या होता है ना, जंग के निशान बढ़ते जाते हैं और हमारे घर पे जो है बहुत बड़ा सा दाग पड़ जाता है। तो इससे बचने के लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे देखिए मैं क्या करती हूँ वो मैं आपको दिखा देती हूँ। मैं यहाँ पे एक कार्डबोर्ड रख देती हूँ, ये कुछ इस तरीके से। कार्डबोर्ड जो है एक दो बार यूज करने के बाद हम चेंज कर देते हैं, लेकिन इससे क्या होता है कि हमारे गैस जो है डायरेक्ट जो ठंडक होती है ना धरती की, ज़मीन की, वो नहीं जाती है गैस में। अगर गैस जो है नीचे से ठंडी हो रही है ना तो आपकी गैस जो है जम जाते हैं और टाइम से पहले ही ये ख़त्म हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप कार्डबोर्ड रख दीजिए। अगर आप कार्डबोर्ड नहीं रखते हो, स्टैंड का यूज़ करते हो तब तो बहुत ही अच्छी बात है, और डायरेक्ट रखते हो ना तब आपको क्या करना है, इससे जंग के निशान भी नहीं पड़ेंगे।
और आपके जो है घर भी क्लीन रहेंगे। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से वैसलीन की एक मोटी सी लेयर लगा देना इसके चारों पायों में। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो आपको जो भी सुविधा लगे आप वो कर सकते हो। यहाँ पे इस तरीके से आप चारों तरफ लगा देंगे ना तो आपके फ्लोर में जो है ना कभी भी जंग के निशान नहीं आएंगे और आपको एक अच्छा सा प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो होप करती हूँ ये तरीका आपको पसंद आया। इन दोनों में से कौन सा तरीका आपको पसंद आया ज़रूर बताइएगा। मैं तो इस तरीके से यूज करती हूँ। इससे क्या होता है कि हमारे जो है ना फ्लोर भी गंदे नहीं होते हैं और ये जो है ये गैस को प्रोटेक्शन भी मिल जाती है। दोस्तों अगली जो Tips है ना उसके लिए देखिए मैंने आपको अच्छे से समझाने के लिए यहाँ पे वाइट कपड़ा लिया, यानी कि बनियान लिया है। आप इस तरीके की जो अगर किसी भी चीज़ पे कपड़ों पे होता है ना तो आप ये तरीका अपना सकते हो। तो यहाँ पे होता क्या है कि जब भी हम लोग पार्टी वेयर कहीं जाते हैं या फिर घर पे ही जो है ना चाय या हल्दी पानी के बगैर हल्दी तेल हल्दी के जो है दाग लग जाते हैं ना, तो चलिए मैं आपको पूरी की पूरी दिखाती हूँ। इस तरीके से क्या होता है, हल्दी के दाग लग जाते हैं या तेल के, तो जल्दी छूटते नहीं है, दाग पकड़ लेते हैं। और जब हम इसमें साबुन लगाते हैं ना, यानी कपड़े धोने वाले साबुन से यूज करते हैं ना धोने के लिए, तो इसका कलर चेंज होता है लेकिन कलर जाता नहीं है। तो इसके लिए करना क्या है दोस्तों, आपको जो है ना सबसे पहले क्या कीजिए, अगर जल्दी गिरा है तो आप इस तरीके से जो भी एक्स्ट्रा होता है ना आप इसे हटा लीजिए, यानी कि इस तरीके से पेपर से पोंछ लीजिए, ठीक है। अब हमें इसके ऊपर डालना है टेलकम पाउडर। ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको इस पर डाल देना है। अब इसे अच्छे से इस पर फैला दीजिए, दो तीन मिनट के लिए आप इसे छोड़ दीजिए। बहुत ही अच्छे से तेल वगैरह जो है ना अब्जॉर्ब कर लेता है पाउडर। तो ये देखिए इस तरीके से हमें दो मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है, ये कुछ इस तरीके से। दोस्तों अगर आपके पास एक्सपायरी पाउडर है टेलकम पाउडर तो उसको ले लीजिए, अगर एक्सपायरी नहीं है फिर भी आपको पाउडर ही लेना है, कोई भी एक पाउडर आपको इस पर डाल देना। अब दो मिनट के बाद आपको जो है ना इस तरीके से आपको पाउडर को हटा लेना है। दोस्तों इसे धोने के लिए ना हम लोग क्या करते हैं, कपड़े वाले साबुन का यूज करते हैं, कपड़े धोने वाला साबुन का यूज करते हैं। लेकिन आज हम लोग क्या करने वाले हैं तो आपको यहीं पे धो करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से दाल बिल्कुल नहीं गई है ना, तो हमें लेना है कपड़े धोने के बजाय नहाने वाला साबुन। कोई भी नहाने वाला साबुन ले लीजिए, अगर लाइफ बॉय है तो सबसे ज़्यादा बेटर होगा। इस तरीके से आपको इस पर डालना है। ये देखिए लाइफ बॉय साबुन से होता है ना कि किसी भी तरीके के दाग धब्बे बड़े ही आराम से छुड़ा सकते हैं। इस पर डाल दिया है। अब चलिए इसको अच्छे से जो है इस तरीके से देखिए, अगर एक बार में नहीं जाती है ना तो आप दोबारा इसे छुड़ा सकते हो। ये देखिए दोस्तों फाइनली धोने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से हो जाता है, यानी कि हल्का हो जाता है। अब इतना जो है ना रहने के बाद अगर आप इसे धूप में डालोगे ना तो ये बाकी जो बचे हुए हैं ना दाग, ये अपने आप जो है धूप में उड़ जाते हैं और ये हमारा कपड़ा जो है बिल्कुल क्लीन हो जाता है। तो होप करती दोस्तों तरीका पसंद आया। हाँ दोस्तों कोई भी पुराने वाले ले लीजिए, एक्स्ट्रा पड़े हुए हैं ना, टूटे हैं फिर भी चलेगा। अब करना क्या है, कोई एक पुराना सा सॉक्स ले लीजिए। जी हाँ दोस्तों बस पुराना ही चाहिए, नया बिल्कुल नहीं। तो इस तरीके से देखिए हमें क्या करना है, इस तरीके से हैंगर में सॉक्स को फंसाना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से फंसा देना है। आप चाहे तो बड़ी ले सकते हो या फिर छोटी, कोई भी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है।
ये देखिए इस तरीके से हमने इसे फंसा दिया। आप चाहे तो दोनों तरफ से भी कर सकते हो या फिर एक तरफ से भी करना, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए इसका यूज कैसे करना है। तो दोस्तों इस तरह की कुछ ऐसी जगह होते हैं ना जहाँ पे हमारे हाथ नहीं पहुँच पाते हैं, ना ही झाड़ू, तो आप जो है ना इस तरीके से सॉक्स पहना करके इस तरीके से बहुत ही अच्छे से इसकी क्लीनिंग कर सकते हो। ये देखिए कितनी थोड़े से सॉक्स को गीला कर लीजिए, उसके बाद इसकी सफाई का कमाल देखिए। देखिए कितनी ज़्यादा धूल मिट्टी जो इसमें चिपक के आ जा आती है, हमारे घर भी क्लीन हो जाते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से। ये देखिए आप लोग खुद ही देख सकते हो। तो है ना ये कमाल का आइडिया, बस थोड़े से दिमाग लगाने की ज़रूरत होती है। हमारा घर देखिए बैठे बैठाए ही आराम से ये क्लीन भी हो जाता है। अब दूसरा जो होता है दोस्तों, इस तरह की जो गैपिंग होते हैं ना थोड़े बहुत, इसमें भी जो है ना जाले वगैरह जम जाती है। तो आप इस तरीके से देखिए इसके अंदर भी इस तरीके से आपको घुसा देना है हैंगर को। अब बड़े ही आराम से इसकी क्लीनिंग कर सकते हो। अलमीरा के पीछे हो गया या फिर इस तरीके से कबर्ड होते हैं ना उसके पीछे में हल्की सी गैपिंग होती है ना, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा जाले वगैरह जम जाते हैं। तो होप करती हूँ दोस्तों तरीका पसंद आया हो।